अब जैन भाई क्या यह पहला दिन 300 विलमिटर और यह हालत है आज उद्धापूर देखो मन किया तो रुख जाएंगे उद्धापूर घुम लेंगे रात को अधर वाइस मन किया तो निकल जाएंगे जैपूर जैपूर में रुकेंगे नहीं तो किदर भी नहीं रुकेंगे शायद दिल्ली चले जाएंगे अभी जैसा मूड बनता है तो वोस्त वीटुब वन सब्सक्राइब करें वर्कम बैक तो मैं चैनल माइन में शिवमा और वाचिंग सुबभाइक तो मौनिंग में चार बज रहे हैं और एक्साइटमेंट लेवल इतनी है कि बताई नहीं जा सकती जो पैकिंग होगी है वह बता सकते आपको क्योंकि अब अब नीचे बाइक को लोड करने का टाइम आ गया है दोनों बैग अपने सेट हो चुके हैं गिए अम लोग में आलमोस पहन लिये हैं यह बैग में खाली बाटो बैग रहने वाला है एंड डिस वूड बी जैकेट अभी चलते फटा-फट समान लोड करते हैं तो स्वीट ओ अब क्यों पाइट तो वो जिदने बुला भाई लाव बैग में पकड़ लेता हूं आए है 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 तो गाइस यह हमारी बाइक का सटप जैश्री राम बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं है और नर्वज भी ट्रिप को करते हैं रीसेट जैश्री राम सब्सक्राइब करते हैं यहां से दिल्ली पहुचने में एक दिन बट हम को कोई जल्दी नहीं तो जहां जैसे मन करेंगा हम रुक जाएंगे और सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि हर एक बाइकर का सपना होता है और हम लोग उस जर्नी पे निकले हैं यहीं वाला ना जो मेरा पहला वाला ओफिस वाला रास्ता दाना फ्यूल अम लोग करने वाले हैं गुजरात में क्योंकि वहां पर फ्यूल प्राइस काफी कंपरिटीव लो हैं और गुजरात बॉर्डर यहां से नाट मोर देन टूहंड़ किलोमेटर से इतना तो कवर होई जाएगा यह फ्यूल में पहली बार इस पर सैडल लगाया था और बैलेंस मैंने सोचा था जैसा कर रहना ची वैसा ही गाड़ एक दम स्ट्रीट चल रही है तो दोनों साइड इक्वल वेड डिस्टिब्यूट हुआ है जैन भाई तुम भी कम नहीं लग रहे हो तो थोड़ा कॉर्णरिंग आज कम करना भी क्योंकि तुमारा बैक जरा ऊपर है तोड़ा तो हिल रहा है मुडिंग कैसे तो दुमारा भी तक हम भी नों कें मर खूर कर लिये थे और सण राई ऑलंग दर्ट सिछ बा संगार बोग में नियुक तो ट्योंकि प्राई टमारा प्रार कें लूग गाई व्यल्लों ल्यत तो द्सक्राइज प्ल्यूरा प्रूर्फा श्टिवार अजड लिए जन भाइब को भी थोड़ा एज़स करना था क्योंकि वह थोड़ा सा लटक दिया था यह पहली बार बांदा हो थो थोड़ा वह अपने इसाब से एज़स हो गई है क्या ही प्यारा वी हो सुबह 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 तो अभी सब कुछ अगें फिर से हमारा सेट हो चुका है टाइम हो गया है 6 11 और हम लोग निकले थे साड़े चार के आसपास और हंड़ेट किलोमेटर नॉट बैट सेटी में निकलने में थोड़ा टाइम लगिया बट आगे और भी ज्यादा मज़ा आने वाला है अभी अंदेरे में आप लोग ने बाइक एक्जाक्ली देखी नही मज़ा आ रहा है एक दिल कुछ हो गया हर दिन इस बाइक से ना प्यार पढ़ते ही जाता है और हम लोग पहुंच चुके हैं आलमोस्ट आलमोस्ट वो जो आगया को इसा लंबा सा कुछ दिख रहा होगा और यहां पर लिखा हुआ भी है महाराष्ट्रा चेक पोस्ट तो य यह गुजरात और महाराष्ट्रा का चेक पोस्ट हम लोग यह चेक पोस्ट को क्रॉस करने के बाद होंगे गुजरात के अंदर और अभी तक हम लोगे कवर कर ली हैं 123 किलोमीटर काफी अच्छा था अभी तक का महल गर्मी अभी तक कुछ लगने रही है 747 टाइम हो रहा है और अभी हम हो गए महराष्ट्र से गुजरात में तो गाइस इस इस फर्स्ट फ्यूल स्ट फॉल स्ट फर दे और 23.8 किलोमेटर पर लीटर का अभी जाया निकल के वी तक वह यहाँ पर 97.45 रूपी जै पेट्रोल इतने खुश्य हुश्य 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 तो जहां जहां बाइक रुकते हैं वहां वहां मौल बनने लगता है तो फिलाल है अभी हम लोग सूरत में और हम लोग ने कवर कर लेंटर यहां पर फ्यूल डलाया है मैंना मतलब जितनी बार बोलता हूं उतना कम है इस गाड़ी की परफॉर्मेंस यह इतनी वर्सटाइल ह खाल इसमें एक चीज की प्रॉब्लम है वह है ग्राउंड क्लेरेंस लेकिन ऐसे रास्तों पर तो भाई वह तो है नहीं तो फिर गाड़ी क्या ही परफॉर्म करती है अभी हम लोग जस्ट थोड़ा सा दस मिनट का ब्रेक ले रहे थे दस मिनट के बाद फिर से निकलेंगे तेमपरेचर आउसाइड का हो गया है 32 डिग्री सेल्चियस और टाइम हो रहे है ताइम हो रहे है दस पाच अभी I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy Oh hold my beer for a minute I'm about to quit my job cash in for a ticket I'm going on a trip and I don't plan to visit I'm gonna stay there till I feel like I'm winning oh and this is just the beginning I need a big change help me feel like living I need a big swing home runs I'm hitting and I'll never I mean I'm telling a very old story I'm telling you when I had a Duke 390 and I had a ride on a 1600 km on a $10 km. éénum आए तो जब अपने घर पर नहीं तो जो मेरे घर के रिलेटिस थे वह बोल रहा है कि तुम फेरी वाले हो मैं घर पर पहुचा तो लोग मैं मुझे पैचाना ही नहीं नहीं हो लगा कि कोई मतलब से फेरी वाला आया है जब मैंने हेलमेट निकाला तो भाई जो हसे थे सब मेरे उपर जो हसे थे लिटरिली मतलब मैं तो एकदम शर्मोशार हो गया था कि क्या मतलब आप अपने नजर में बहुत कूल होंगे मैं एक एक कॉंटेक्स सेट कर रहा हूँ कि आप अपने नजर में बहुत कूल होंगे बहुत स्मार्ट होंगे और एनिटिंग नॉट उनली बाइकिंग या एक्स वैसर कोई भी अगर सामने वाले कोई सीट की नॉलेज नहीं है तो उसके लिए तो वह तेल कम पानी ज्यादा वाला हिसाब किताब हो जाएगा तो हर ची कि बूलता है वहां पर पूरा ट्राफिक है कि दर से जाना चाहिए कि दर से जाना है तो अभी यह आगे क्या है जो इतना डाम लगा है अच्छा यहां से निकल जाएंगे ना आच इक्जास निकल गया लगता है कांड हो गया अरे नहीं बहुत गर्म है और हाथी चिपक गया लेदर ही हाथ में एक अंदर ही चिपक जाएगा चमबडी पे नहीं कहीं काम सही नहीं करता था सब्सक्राइब कर देंगे पता नहीं कैसा मेकेनिक है या रहे आई डोंट ट्रस्ट एनी मेकेनिक बट थैंक यू सो मच सुभाई यहां पर पानी मिल गया तो थोड़ा हांट डाल के अभी उसको कर दिया है मैंने जगे पर डाल दिया है जहन भाई क्या यह पहला दिन 300 km और यह अहालत है अभी तो यार 3000 km जाना हम लोग को मैं वोला मेरा मूड खराव है थोड़ा दूसरों काई बना दू एक लिए जाके प्रीट्राइब क्या में सापने भी कैसे कैसे तो निकले हाइवे पे अभी तुम मोमोस की बात चोड़ो प्यादे अपने को एक्जास सही कराना है नहीं तो किदर यह फसेगा ना और ऐसा पल्टी कर देगा मिर को अभी अपने को गयाराश पर ध्यान देना जारा गयाराश डूंड़ो कैसे कैसे मेकैनिक है और उसको मालूम है तुमको पता उसको पता है कि हमको इतना दूर जाना लग्दाग फिर भी ऐसी गंदी लापर रवाई किया बंदे ने हो जाएगा अभी टाइड करिए वहां से तूड़िया बोल्टी तूड़िया है बहुत-बहुत धन्यवाद आपका नहीं तो दिक्कत हो जाती थी कि नहीं हम लोग बहुत दूर जा रहे हैं हम लोग लग लद्दाग जा रहे थे हैं बहुत-बड़ा सहपा हो जाता था कि एक दम सई टाइम पर मतलब यह देख लिया हम लोग ने गाड़ी हमारी अगें चल पड़ी है जो नीचे स्टेशन दिकरा होगा यह बरूट अब अब निकाल रहे हैं तो गाइज एक गंटे के ट्रफिक के बाद अभी मस्त काली रस्ता मिला अभी थोड़ा मौसम बना देते हैं अब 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 आए लोग पाहिए देवाड़ोद्र भरूज तोल दिन का था हमारा साथवा डोल और गाड़ी अपनी दना दन चले ही जा रहे हैं तोटल किलोमेटर बता है कितना हुआ है 372 खिलो मेटर आज उदेपुर देखो मंकिया तो रुख जाएंगे उदैपुर घूम लेंगे रात को अधर्वाइस मंकिया तो निकल जाएंगे जैपूर में रूखेंगे नहीं तो किदर भी नहीं रुखेंगे शायद दिल्ली च और वाले हैं और बाइक अपनी वहां पर पाग थी और हम पहुचे थे गोद्रा में यहां से है उद्धेपूर 200 किलो मेटर अल्मोस्ट और काफी मज़ा आ रहा है अजी तक रूट तो मैंने आपको स्टार्टिंग में वीडियो के बता दिया था कि इम लग कॉन सा रूट ले तेस्टी यह बट तो गाइस हम लोग का अल्मोस्ट वानार का ब्रेक हो गया रहेगा यहां पर पराठे बहुत है टेश्टी थे जनभाय अपको कैसे लगे पराठे है जालीश रुपय में और गया थी चालीश रुपय में पराठे थे दाही थी शक्कर था पूर 34 हो गाए हाँ आपने को अंदेरा होई जाएगा था था राइट लेना आपने को तो यहां से हमको चलना है स्ट्रेट स्ट्रेट अल्मॉस्ट टू फिफ्टी किलो मेटर और उदैपूर तो हम लोग ने जो इसके पहले का हलोल का टन मिस किया उसके वज़े से यहां डिस्टेंस तो 100 किलो मेटर कम हो गई बट रास्ते थोड़े खराब हैं जैसा अपना हलो तो यहां पर देखोगे तो यह टूलेन रास्ता फोड़ा उठा पटक है तो यह लफट वाली बात है वाकि वह लोग रास्ता अच्छा था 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 अपने वो टन मेंस किया यूटन मार सकते थे अपर ऐसा हुआ कि रास्ता यह यह वहीं जाना है तो अल्देवे फिर से यू अच्छा रास्ता इसा अच्छा है क्योंकि इसके पहले बहुत खरापता था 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 फ्यू मोमेंट्स लेटर असे लफ गया तो मुड़ासा शालमा जी और उदेपूर यहां से 154 किलोमेटर हम लोग ने काफी अंदर अंदर बहुत ज्यादा ही गुम और फाइनल यह भाई वे पर अगे अंदर तो हम लोग ने आलमोश घुमा रहेगा तो देड़ सो किलोमेटर कुदैपूर वन विप्टी से यह तो मूवी वाला सीन हो गया मैं जा रहा हूं रोड ट्रीप पे और आगे गदे है उठ है वक्री है मेरे दोस्त लोग भी है कुछ इसमें मूवी वाला सीन मेरी हीरोईन बक्री चरा रही है मैं विदेश आया हूं उसे मिलने के लिए यह पेनी रेनियर के साथ क्या पावर लगती रहेगी ना हुआ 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 है हुआ है अब लोग क्रॉस कर रहे हैं गुजरात और राजस्थान का बॉर्डर हुआ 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 है तो इसमय को नहीं है अब प्रूस अब दूशान के अब लोग उधरपुर से थोड़े चालीज की आप पहले हैं शाम उन्हें वाली थी मतलब शाम होई जाएगी और हम लोग लाइक मैं कल ऑफिस से डारेक्ट निकला हूँ तो आराम भी नहीं पिया था इतना अच्छे से तो अभी चलेंगे वीडियो एडिट करेंगे और अप्लोड का देखते हैं यहां पे नेटों का दोड़ा क्योंकि यह पुरा पहाड़ी रीजिन है अभी यह भाई साप सामान ओपर लेके जाएंगे इकना ज्यादा मतलब मज़ेदार को नहीं मज़ेदार था अबर एक दो हर्डल समने देखी जैसा कि आप लोग ने वीडियो में देखा ही होगा तो उसके वज़े से आप संड डा कि एपना अटा है वीडिया सेंग यह व्या था एक वाई पी झाला थाम्स अब लाइक अन्ड्रा में अवेड बंड्र के इस्टर थे इनल्मन भी तो वाई ख व्यां कि दो अटर चैने दो वाई आ ट्यामूट अ कि अटिक दो सामान प्ले न वीडियों कि आख सट विडियो झाल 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 झाल